हेलो नमस्कार दोस्तों मैं राहुल योशल आप सबका बहुत-बहुत स्वागत करता हूँ हमारे अपटेक हिंदी चैनल में दोस्तों जो आज का वीडियो है आज की इस वीडियो में आप लोगों को मैं बताने वाला हूँ रेडमी नोट 7 के बारे में तो यह मोबाईल के क्य क्या खासियत है क्या फ्यूटर्स है और यह इंडिया में कब आने वाला है क्या प्राइस है सारा कुछ आपको इसके बारे में मैं नौलेज देना वाला हूँ दोस्तों आप लोग आया है मेरे चैनल पर नए तो चैनल को कर लेना जरूर सब्सक्राइब साथ में कर लेना बे Redmi Note 7 जो mobile है यह तो भाई अभी भारत में launch नहीं हुआ है लेकिन launch कब होता है देख लीजिए अभी तो date वाइसे नहीं आई यह चीन में launch हो गया है तो इसके क्या स्पेसिपिकेशन से क्या फ्यूचर से क्या प्राइजरेंग में भारत में जो है आ सकता है तो पूरा इसके बारे में मैं आपको पूरा बताने वाला हूँ तो इससे पहले तो आपको एक चीज बता देना चाहता हूँ कि यह Redmi Note 7 जो mobile है भाई इसके अदर आपको एक update देखने को मिलेगा और वो जो भाई update है वो आपको मैं बताने वाला हूँ कि क्या है तो यह MIUI के अंदर आपको देखने को मिलेगा तो दोस्तों यह देख लीजए यह जो update है यह आप लोगों को देखने को मिलेगा अगर दोस्तों आप लोग करते है नाइट में वीडियो या फिर यह भी फोटो क्लिक करते हैं तो यह क्या होगा आपका परफॉमेंस है फोटो की जो परफॉमेंस है वह आपको HDR वाली कौल्टी देखने को वहाँ पर मिल जाती है अब दोस्तों थोड़ा सा हम इसके बारे में जान लेते इस की स्पैसिपिकेसंस के बारे में तो क्या इसकी ऐसात का प्रोसेशर जो है अप जोगों को देखने मिल जाता है बात आती है दोस्तों रेजूलेशन की ऊड़्यूलेशन जो मोबैल को हो 17 in to 340 फी्सल को ये मोबयल में मिल जाता है और है उप बाद कर लेते तो प्राइस और चीन को रखी देस 12.000 रूपार ये रखी गई थी, अभ इंडिया में आपको बता है, आता है तो 300, 400, 500 इस तरीके से कुछ आपको डिक्रेंशीज देखने को मिलता है, यह फिर 1,200, 1,500 पास ज़्यादा आपको डिक्रेंशी देखने को नहीं मिल लगा वहाद दस अजार दो सव है तो यह मान की चलो ग्यारा जार में आपको जो है मोबाइल इंडिया में देखने को मिल जाता है और दोस्तों यह जो आने वाला है इंडिया में जो मोबाइल आने करेंस न आए टो एजी सब्सक्रावारा है दोस्तों वीडियों एक लएत यहां पर शमा मंगता हूं दोस्तों को झाल झाल